प्रवल में किसान अंदुलन वे राकेश ठिकेश द्वारा ब्राह्मनों के खिलाफ एक वयान दिया गया जिसमें उलों ने बोला कि मैंने और हमारे लोगों ने अब तक जो ब्राह्मन समाज को दान दक्षिणा दी कि वह हम वापस चाहते हैं कि वह कहां मर गए कहां चले गए अगर वह नहीं आए तो मारा पीटी करेंगे मंदिरों से निकालेंगे देख लेंगे ऐसे सब्द कहें गई तो उसकी गड़ी में सबसे शुरुआत पहले यह करते हैं कि राकेश टिकैट हमारा जाड समाज या किसी भी समाज से ब्राम्मन समाज और समाजों से किसी से कोई वि उनके परण से लेके मरण तक जो भी दानदर्षेन अब रामनों को दी तो उसकी शुरुवात आज जैपूर जिले से हम लोग कर रहे हैं विपरशेना की तरफ से उनको यह चैग रवाना कर रहे हैं वो जो दान आपने ब्राम्मन समाज को दिया ब्राम्मन समाज आज आज हैं लोग चालू रखेंगे दूसरा उन्होंने कहा हमारी भ्हाइन को देते हैं पुझारी को देते पंडित को देते तो हम टेंकर की व्योस्ता कर रहे हैं तीसरा उन्होंने का कि लंगर लगा है समय देख लूँगा तो मेरा निवदन एक अप जैपूर आएं अजार आए दस लाग आए लाग आए सबके लिए लंगर की वियोस्ता है अंतिम बात मेरी यह है कि भारती किसान यूनियन के जो पतादिकारी मेरा उन्चे नम्र निवेदन है कि यह विरोध अभी राकेश टिकैत के खिलाफ राश्टी प्रवक्ता के खिलाफ नहीं है क्योंक है ब्राह्मन समाज अब वह समाज नहीं रहा जो सुन लेगा पिट लेगा हम लगबग इंदुस्तान में 18-20 करोड़ लोग है और यह विरोध पूरे इंदुस्तान में चल रहा है आपने ब्राह्मन की आत्मा को रुलाया है यह वीडियो जो बच्चों ने देखा जो अंदूलन राकेश टिकेट वर्सेश अब्राहमन समाज हो जाएगा हमारा किसान के ना भी पक्स में हमार को राध्की से कोई लेड़ा नहीं है ना बीजेपी से कांग्रेस से हमारा विरोध केवल और समाज कंटक राकेश टिकेट से हैं और विरोध हम बिल्कुल शांती प्रियोग हम भी कर सकते थे पैसे देने के जुरुत नहीं थी पर अगर ये तू ये समझ रहा है मेरी अगर बात को सुन रहा है तो ये सुन ले कि वह हमारे पर लांसन लगाया कि हम देते हैं अरे दिया तो हमने सद्यों से दे रहे हैं आजिरवाद के रूप में दे रहे हैं अगर ये भारती किसान इसको बरकास नहीं करती है तो हम इसके वहाँ जाके जूतों की माला पेनाएंगे जहां यह मिलेगा काला मूं करेंगे और इसका विरोध इस तरीके से हम चारों इंदुस्तार में चारों तरफ से जारी रखेंगे करेंगे